Back to my channel कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। गाइस मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो वेरी वेरी गुड मॉर्निंग और ये देख सकते हो, ये देखो, थैला लेकर के कहाँ जा रहे हैं लोग, घूमना, घुम्मा घुम्मा करने जा रहे हैं रेडी हो रहे हैं। तो अभी हम लोग जा रहे हैं मार्केट शॉपिंग के लिए, क्योंकि सुबह का टाइम ही बेस्ट रहता है। भीड़ भाड़ भी कम रहती है, धूप भी अच्छी है और बच्चे साथ में हैं तो भीड़ भाड़ का टाइम सेलेक्ट करना ठीक नहीं रहता है। ऐसे टाइम पे जाना चाहिए जब भीड़ भाड़ कम हो मार्केट में। तो चलिए हम लोग चलते हैं और फ्रेंड्स देख सकते हो ओजस कहाँ पे आया हुआ है, ये देखो।
मेनू कार्ड दो।
अभी इसकी शैतानियाँ ना स्टार्ट हो गई है ना? ओ नो ये सब मत करो।
वो देखो फिर फिर वो मारेंगे पिटाई कर दे।
नहीं तो ये अंकल क्या करेंगे? आपको डांटेंगे, है ना?
हाँ।
हाँ।
वो कार्ड दे दो बुआ को।
क्या खाना है बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। हम्म आलू खाना है? हाँ।
ये खाना है। ये यहाँ नहीं।
ये खाना है? लाओ हम देखते हैं इसमें क्या क्या है। आज तुमको क्या खाना है?
क्यों? तेजस दीदी क्या खाना है?
तेजस दीदी को क्या खाना है?
तो अभी हम लोग पहले मॉल गए थे, वहाँ पर हम लोगों ने कुछ कपड़ों वगैरह की शॉपिंग करी पहले, क्योंकि मॉल पूरा खाली था और ऑफ़र इस समय काफ़ी अच्छे अच्छे चल रहे हैं। विंटर्स क्लॉथ्स पे तो बहुत ही ज़्यादा डिस्काउंट चल रहा था। तो बस हमने बच्चों के लिए कुछ कपड़े ख़रीदे और अपने लोगों के लिए भी लिए। वहाँ पे मैंने कोई ब्लॉग नहीं बनाया और उसके बाद फिर मैं आ गई हूँ यहाँ पर रेस्टोरेंट, क्योंकि हम लोगों को लग गई है भूख। तो हमने बस चाय और कुछ हल्का ही नाश्ता वगैरह किया था, तो इस वजह से भूख लगी। तो हम लोग यहाँ पे आए हुए हैं। तो अभी लंच का तो टाइम हुआ नहीं है, क्योंकि लंच का जब तक टाइम होगा एक से दो दो ढाई तीन बजे तक होता है, हम लोग लंच करते हैं, तो उस टाइम तक तो वापस से हम घर पहुँच जाएँगे। तो इसलिए हम लोग यहाँ पर ब्रेकफास्ट ही करेंगे। और ब्रेकफास्ट में वैसे जनरली बस छोले भटूरे, डोसा, कटलेट यही सब होता है। तो अभी हम लोगों ने डोसा ऑर्डर किया हुआ है और समोसे ऑर्डर करे हुए हैं और टिक्की चाट भी यहाँ मिल जाती है। तो काफ़ी अच्छा वाला रेस्टोरेंट है, मतलब इस टाइप के स्नैक्स यहाँ मिल जाते हैं। तो चलो फिर यहाँ पर हम लोग बैठ कर के खाते पीते हैं, इंजॉय करते हैं और ऑर्डर कर दिया है, दस पंद्रह मिनट बाद ऑर्डर आ।
क्या तुमको चाहिए बताओ।
खाने को
ये ना इसको मंकी चाहिए, मंकी।
मंकी नहीं दिखाई दे रहा और हम लोग घूमने निकले हुए हैं। सुबह का ही टाइम है क्योंकि अभी अक्षत स्कूल गया हुआ है तो हम लोग सब लोग बढ़िया मस्ती करने निकले हुए हैं क्योंकि तीन तीन बच्चे हो जाते हैं तो फिर दिक्कत ही होती है। तो इसलिए
और आद्या को खाना था समोसे तो हमने समोसे मंगा दिए हैं और काफ़ी टाइम बाद हम लोग इस तरीके से बाहर निकले हैं। पिछली बार जब नेहा आई थी, हम लोगों ने खूब ज़्यादा मस्ती करी थी। मतलब खूब ढेर सारी हम लोग कई सारी जगह भी गए थे। तो इस बार अभी जिस दिन से आई हुई है तो कहीं निकल नहीं पाए थे। तो चलो हमने कहा चलो आज थोड़ा सा घूम करके आते हैं और बच्चे साथ में होते हैं ना तो थोड़ा सा मुश्किल हो ही जाता और ओजस ने अभी डोसा ऑर्डर करा हुआ है तो अभी आया ही नहीं हुआ है तो ये समोसे खा ही नहीं रहा है। और उसके बाद अब हम लोग खा पी चुके हैं, रेस्टोरेंट से जा रहे हैं तो लास्ट में सौंफ वगैरह मुँह में डाल लेते हैं। सौंफ का मुझे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, वैसे जनरली सौंफ बहुत कम ही लोगों को पसंद होती है, लेकिन मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। वैसे भी मैं घर में सौंफ खाती रहती हूँ और ये आदत ना मुझे यहाँ जो भाभी हैं हमारे पड़ोस में उनसे लगी हुई है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा सौंफ खाती हैं तो उन्हीं की वजह से ना मेरी भी आदत पड़ गई उनके साथ रहते रहते। और अक्सर करके जब मैं उनसे मिलने जाती हूँ तो वो मुझे सौंफ खिला देती हैं और उनके साथ ही यही आदत मेरी भी पड़ गई है। तो बस अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं। उसके बाद अभी हमें थोड़ा सा टाइम है क्योंकि अक्षत स्कूल में है, तो जिसके कारण से भी हमारे पास एक दो घंटे हैं, तो उस टाइम में हम आराम से और कहीं भी जाकर शॉपिंग कर
रुको। ओजस रुको धीरे धीरे उतरना। आ जाओ। आज बुआ से मैचिंग पहने हो तुम रेड रेड।
तो अभी हम आ गए हैं हाइपर मॉल, जो कि हमारे ही एरिए में खुला हुआ है, न्यू ओपन हुआ है। इसकी अभी बस कुछ ही दिन पहले ओपनिंग हुई है। तो हाइपर मॉल हम लोग आए हुए हैं और यहाँ पर ऑलरेडी काफ़ी अच्छा सा डिस्काउंट रहता है, यानी टेन परसेंट आप कुछ भी कोई भी प्रोडक्ट्स बाय करोगे तो उसमें आपको टेन परसेंट ऑफ मिलता है। तो काफ़ी अच्छा सा बड़ा सा यहाँ पर ग्राउंड भी था, तो बच्चे इंजॉय कर रहे थे। तो हम ले लेते हैं बास्केट और शुरू करते हैं शॉपिंग करना। और यहाँ शॉपिंग करना काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है। ऑन एम आर पी आपको टेन परसेंट ऑफ मिलता है, साथ ही साथ आपको छब्बीस जनवरी के टाइम पर अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाता है। बाय वन गेट वन भी अच्छे खासे ऑफर्स रहते हैं। तो मज़ा आ रही है शॉपिंग करने में और हम देख रहे थे कि अभी क्या क्या चीज़ें हैं ज़रूरत की घर में, क्योंकि ये भी ध्यान में रखना होता है, उतना हमारे घर में वो चीज़ें कंज्यूम होनी चाहिए तो उसको ध्यान में रख कर के ही शॉपिंग करनी चाहिए। तो बस मैं देख रही थी क्योंकि मैं पिछले वीक भी शॉपिंग करके यहाँ से गई हुई थी तो इस वजह से मैंने कहा चलो नेहा भी आई हुई है और हाइपर मॉल न्यू ओपन हुआ है तो नेहा को भी घुमा देते हैं एंड उसको भी अगर कुछ शॉपिंग करनी होगी तो यहाँ से कर लेगी तो नेहा भी यहाँ से कुछ घर के लिए शॉपिंग कर लेगी और जब हम जाएँगे तो वहाँ से यहाँ से सारा सामान लेके जाएँगे और कॉस्मेटिक्स आइटम में भी काफ़ी ज़्यादा छूट है लाइक फेस वॉश क्रीम वगैरह तो हम उधर साइड भी जा कर के देखेंगे एंड यहाँ पर अभी नेहा देख रही थी और सोप्स वगैरह तो इधर साइड कपड़ों वाले शॉप्स और डिटर्जेंट पाउडर ये सारा लगा हुआ है। तो इजी रहता है यहाँ शॉपिंग करना और रश भी कम था तो जिसके कारण और भी ज़्यादा आसानी हुई हमें। और उसके बाद हम आ गए हैं यहाँ पे बिलिंग कराने तो देख सकते हो ओजस अपना टॉय लेकर के घूम रहा है, इसको बिलिंग कराने जा रहा है और आंटी को देख रहा है कि आप इसका बिल कर दीजिए। तो बस यही सारा है और देख सकते हो बच्चे ना अपने ही ज़रूरत की चीज़ें देखने लगते हैं, क्योंकि बच्चों को टॉयज़ का बहुत ज़्यादा शौक़ होता है तो ओजस, आद्या दोनों टॉय सेक्शन में ही टहल रहे हैं और हम लोग यहाँ पर बिलिंग कराने में लगे हुए हैं। तो यहाँ से बिलिंग कराएँगे और अब वापस सीधे से घर जाएँगे क्योंकि अक्षत के आने का भी टाइम हो गया है। तो मैं आ गई हूँ घर और उसके बाद मैंने कोई भी ब्लॉग नहीं शूट किया है। तो अभी शाम का टाइम हो रहा है तो मैंने कहा चलो कुछ स्नैक्स बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने आलू पीसेस में कट करके रखे हुए हैं क्योंकि मैं इसकी बनाने वाली हूँ फ्रेंच फ्राइज़। बच्चों को फ्रेंच फ्राइज़ खाने का मन कर तो बस मैं ऑयल मैंने डाल दिया है कढ़ाई में और गर्म होने के लिए छोड़ दिया है और मैं किचन से थोड़ी देर के लिए उधर चली गई थी क्योंकि बच्चे आपस में ना तुरंत फाइटिंग भी शुरू कर देते हैं और ओजस बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है कि बुआ फ्रेंच फ्राइज़ बनाई रही उसको बहुत पसंद है। तो यहाँ पर एकदम हाई फ्लेम हमें गैस का रखना है और हाई फ्लेम पे मैंने इस तरीके से जो आलू कट किए हुए थे फ्रेंच फ्राइज़ के शेप में उनको डाल दिया है। बस हाई फ्लेम पर ही हमें पकाना है और एकदम बढ़िया से क्रिस्पी बन जाते हैं। हाँ अगर और क्रिस्पी करना है इसको, क्रिस्पी सा खाना है तो उसमें थोड़ा सा मैदा, थोड़ा सा अरारोट और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर ऐड करके और फिर इसको बनाइए तो ये खाने में और भी ज़्यादा क्रिस्पी लगते हैं और टेस्टी लगते हैं। और यहाँ पे मैंने बनाई हुई है गर्मा गर्म चाय तो चाय छान लेते हैं और उसके बाद बैठ कर के आराम से चाय और फ्रेंच फ्राइज़ के मज़े लेते हैं। तो नाश्ता हमारा रेडी हो चुका है, बच्चे वेट कर रहे हैं और चलिए ये देख सकते हैं चाय और फ्रेंच फ्राइज़ बन गया है। तो अभी हम लोग खा पी लेते हैं और उसके बाद इवनिंग का ही टाइम हो रहा था, हस्बैंड जी के साथ मैं बाहर आई हुई हूँ। तो यहाँ पर अभी कार जो है ना वो हमारी थोड़ी सी उसमें टायर में ना कुछ प्रॉब्लम आ गई थी, तो हम लोग वही चेंज करवाने आए हुए हैं। एक्चुअली ये ख़राब हो गया था टायर, तो ये इसी को चेंज कराना था, तो मैं इनके साथ आ गई थी। और मेरा भी काम था, मेरा काम क्या था मैं आपको बताती हूँ। मुझे एक्चुअली अपने जो मेरा चश्मा है उसके ग्लास चेंज करवाने थे, क्योंकि time time to time glass change करवाना ही पड़ता है। उसमें स्क्रैच वगैरह आ जाते हैं, जिसके कारण से ना न्यू ग्लास इसमें लगवाना होता है। तो इस बार मैं ना ग्लास और फ्रेम दोनों ही चेंज करवाने वाली हूँ। तो हम आ गए हैं अभी शॉप पे और चलिए यहीं पर हम इस ब्लॉग का एंड भी करते हैं। तो पसंद आया हो तो एक लाइक कर देना और मेरे चैनल पे अगर न्यू है, पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। साथ में बेल आइकन प्रेस करेंगे तो आपको सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए।